महराश्ट के चंद्रपूर के बलार्शा रिल्वेस्टेशन पर जैपूर चैन ने सुपरफास ट्रेन की B5 बोगी की एसे खराब होने से यात्रियों ने जम कर हंगामा मचाया यात्रियों ने बताय कि जैपूर से ट्रेन निकली तभी से B5 बोगी की AC बन थी यात्रियों ने कई बार इसके शिकायत रेल करमचारयों से की जिन स्टेशनों पर ट्रेन रुकी वहां भी इसके शिकायत दर्च के गई लेकिन रेलवे की ओर से हर बार अगले स्टेशन पर AC की मरम्मत करने का आश्वासन दिया गया यात्रियों ने अपना आधा सफर गर्मी में ही तै किया फिर भी रेलवे की ओर से कोई कारवा ही नहीं की गई इसलिए यात्रियों के सबर कबान टूटा और बलार्शा रिल्वे स्टेशन पर एसी ठीक करने की मांग को लेकर हंगामा खड़ा किया गया ट्रेन जैसे ही आगे बढ़ती वैसे ही यात्री ट्रेन खीच कर ट्रेन को रोक देते यात्रियों ने तीन बार ट्रेन खीच कर ट्रेन को करीब देड़ घंटे स्टेशन पर ही रोका इस बेच आरपी एफ, जी आरपी और स्थानी पुलिस और रेलवे प्रशासन यात्रियों को समझाने की लाग कोशिश कर रहे थे लेकिन यात्रियों ने जब तक एसी शुरू नहीं होता है तब तक ट्रेन आगे नहीं बढ़ने देंगे ऐसी मांग पर अड़े रहे एक तरफ भिशन गर्मी उपर से बोगी की एसी खराब होने से यात्रियों के हाल बुरे थे एसी बोगी में भी यात्री खुद को पेपर और तकी से हवा मार कर खुद को राहत पहुचाने की कारे कर रहे थे बलार्शा स्टेशन एक छोटा स्टेशन है यहां एसी ठीक करने को लेकर जानकार इलेक्ट्रिशन भी नहीं है फिर भी प्रात्मी तौर पर जाच की गई लेकिन इसी ठीक नहीं हो पाई करीब तेड़ घंटे के हंगामे के बाद बलार्शा स्टेशन के स्टेशन मास्टर आर्टी नंदनवार ने यात्रियों को लिखित में पत्र दिया कि अगले वारंगल स्टेशन पर इसी की मरमत कर दी जाएगी तब जाकर यात्री माने और ट्रेन आगे बड़ी एक तरफ तो हम बुले ट्रेन की बात कर रही है वंदे भारत ट्रेन कई शेहरों से शुरू की जा रही है लेकिन सूपर फास्ट ट्रेनों में इस तरह के घटनाए रेल प्रशासन की कारेप्रिनाली पर कई सवाल खड़े कर रही है इसके महान में पी बार गाड़ी चल चुकी है बार बार बेचसे आयम हमें लोके और गाड़ी चल रही है ये क्या तरी जा यह आ है जाओ सिर्का है क्या स्कांड़ आपका? बलारपूर रेल्वे स्टेशन से सुनील ताडी की स्पेशल रेपोर्ट